किया है निवेशकों के लिए और मुनाफा भरपूर कमा कर दिया है। इनफैक्ट अगर आप पिछले वित्तीय वर्ष की बात करेंगे, ऑब्वियसली नया वित्तीय वर्ष शुरू हो चुका है, तो एफ वाई ट्वेंटी फोर में लगभग ढाई गुना से ज्यादा का रिटर्न्स टाटा मोटर्स आपको देता हुआ नजर आया है। तो तेज रफ्तार के साथ लगातार इसने नए हायर हाइज बनाए हैं और इसकी जो क्रेडेंशियल्स है वो सीधी सीधी इनकी नंबर्स में रिफ्लेक्ट करती है। इनफैक्ट अगर आप F Y twenty five twenty four के तीनों तिमाहियों में देखेंगे तो दमदार नतीजे पेश करता हुआ दिखा था टाटा मोटर्स और चौथी तिमाहियों में भी दमदार प्रदर्शन की ही एक्सपेक्टेशंस लगाई जा रही है। इनफैक्ट मैं मुनाफे का आंकड़ा देख रहा था जहां पर एफ वाई ट्वेंटी थ्री में सबसे स्ट्राइकिंग जो फैक्टर लगा, लगभग सत्ताईस सौ करोड़ रुपए का मुनाफा एफ वाई ट्वेंटी थ्री में ये बनाते हुए नजर आए थे और जबकि नाइन मंथ अगर आप देखेंगे एफ वाई ट्वेंटी फोर के तो लगभग चौदह हजार करोड़ से ज्यादा का प्रॉफिटेबिलिटी यानी कि जो बॉटम लाइन है वो इन्होंने ऑलरेडी दर्ज किया गया है। Already firing on all cylinders, खासकर इनका जेएलआर का जो प्रदर्शन रहा है वो काफी बढ़िया है और खासकर भारत में जिस तरह से ईवी पेनिट्रेशन इन्होंने किया है, जो सबसे बड़ा मार्केट शेयर ये होल्ड करते हुए नजर आते हैं, पैसेंजर व्हीकल्स ने में काफी बढ़िया क्रांति ये लेकर आते हुए दिख रहे थे, जिस तरह से इन्होंने इनोवेट किया था खासकर सीएनजी सिलेंडर्स को लेकर भी, तो उसकी वजह से यहां पर इनका पैसेंजर व्हीकल्स भी बढ़िया प्रदर्शन कर रहा था। और प्रीमियम सेगमेंट में तो हम देख, देख ही रहे हैं कि ग्लोबल स्तर पर किस तरह से जेएलआर का आउट परफॉर्मेंस आपको देखने को मिला। यही नहीं, कमर्शियल व्हीकल स्पेस में भी आप देख रहे हैं कि जो इलेक्ट्रिक बसेज है उसको लेकर भी लगातार कंपनियों को ऑर्डर मिलते हुए दिख रहे हैं। और दो इंपॉर्टेंट चीज इन्होंने पिछले वित्तीय वर्ष में की थी, जिसमें सबसे पहला तो अभी हाल ही के थोड़े दिन पहले की अनाउंसमेंट है जहां पर कमर्शियल व्हीकल और पैसेंजर व्हीकल्स को इन्होंने सेपरेट किया था, डिमर्ज किया था। तो इसके बाद ऑफकोर्स अब निवेशकों का जो इंटरेस्ट है खासकर पैसेंजर व्हीकल्स को लेकर, अगर उसमें और फर्दर इन्वेस्ट करना है तो वो अब उस सेगमेंट स्पेसिफिक इन्वेस्टमेंट और फर्दर आ सकती है, तो उस चीज की चांसेस और बढ़ जाती हैं। और साथ ही टाटा मोटर्स डीवीआर शेयर्स की जो डीलिस्टिंग करते हुए दिखे थे, तो यहां पर जिस तरह से इन्होंने कंपनी ने अपने लेवल पर, कॉर्पोरेट लेवल पर अनाउंसमेंट्स की थी, वो एक बड़ा फायदा है और बिजनेस लेवल पर तो कंपनी की आउटस्टैंडिंग प्रदर्शन रही है। तो बेहद पैसा वसूल स्टॉक टाटा मोटर्स।
बिल्कुल पैसा वसूल रहा है, मुनाफा भरपूर कमाया, ट्रू वेल्थ क्रिएटर है। पिछले साल का अनिल जी का स्टॉक ऑफ द ईयर भी था, डबल से ज्यादा रिटर्न्स दिए, वापस हजार के ऊपर है, तेरह मार्च के बाद पहली बार इस लेवल पर देख रहे हैं और अपने रिकॉर्ड हाई से सिर्फ पचास साठ पॉइंट दूर आपको इस समय टाटा मोटर्स दिख रहा है। तो दमदार वेल्थ क्रिएटर स्टॉक का आपके लिए रहा है। और सेठी साहब, अभी आप वेल्थ क्रिएटिंग क्रिएशन स्टॉक्स की बात कर ही रहे थे, टाटा मोटर्स बिल्कुल ऐसा ही रहा है, यहां से भी कुछ आउटलुक बनता है सर आपका टाटा मोटर्स के लिए?
डेफिनेटली दीपांशु, स्टॉक पे मैं बिल्कुल बुलिश रहा हूं और मुझे लगता है इस साल के लिए भी इस पे दाव लगाना चाहिए। जिस तरह की बातें चल रही है, मैं तो इस स्टॉक को मानता हूं एक मारुति और एक अशोक लेलैंड दोनों का कॉम्बिनेशन है और प्लस इलेक्ट्रिक व्हीकल्स अलग है, तो तीन बिजनेसेस है। और जैसे कि मैनेजमेंट ने या बाजार में खबरें चल रही है कि ये अपनी पैसेंजर व्हीकल जो बिजनेस है उसको अलग कर सकते हैं, which would create a Maruti out of Tata Motors. फिर जो कमर्शियल व्हीकल का सेगमेंट है वो अशोक लेलैंड और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में है ही है। मुझे लगता है ये स्टॉक हालांकि बहुत बड़ी तेजी हो गई है, बट कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो इसमें खरीदारी करने के मौके ढूंढने चाहिए। I still remain bullish on the stock और मुझे लगता है इस साल में यहाँ से भी अच्छे वेल्थ इस स्टॉक में क्रिएट हो सकते हैं।
बिल्कुल, तो यहाँ से भी बढ़िया वेल्थ ये बना सकता है आपके लिए। ऑटोज वैसे भी ज़बरदस्त मोमेंटम में रहे, अभी हम बात कर रहे थे आपके लिए ऑटो सेल्स के आंकड़े भी आ रहे हैं। टाटा मोटर्स पर भी रखिए नज़र, ईवी स्पेस में यहाँ से भी आपको ज़बरदस्त लीडरशिप एक बनती हुई दिख रही है। देखते हैं कैसा एक्शन ये दिखाएगा। एक दो और स्टॉक्स पर रखिएगा नज़र जहां पर इस फ्रेश मूव में आप मूव बनते हुए दिख रहे हैं। रियल।